Hello friends, welcome to Kiwi Kitchen King. आज हम fruit custard बना रहे हैं। आपके यहाँ कोई गेस्ट आ जाए तो इसे आप आसानी से बना सकते हैं, या फिर कोई व्रत हो, व्रत में भी इसे आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना fruit custard बनाना। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमने आधा लीटर मिल्क लिया है, इसे हम बॉईल करेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमने मिल्क को रख दिया है। जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। पाँच मिनट हो गए, हल्का हल्का गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें हम एक छोटी कटोरी शुगर डाल देंगे और इसे चला लेंगे। अब पाँच मिनट फिर से इसे थोड़ा और गाढ़ा होने देंगे और इसे चलाते रहेंगे। ये हमारा मिल्क बॉईल हो गया है। अब हमने तीन चम्मच custard पाउडर लिए हैं, इसमें ठंडा मिल्क डालेंगे। थोड़ा थोड़ा डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। मिल्क डालते जाएंगे और इसका पतला सा पेस्ट बना लेंगे। पतला पेस्ट रेडी हो गया है। अब custard वाले मिल्क को इसमें डाल देंगे और चलाते जाएंगे। अब हम इसको बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं, चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे चिपक जाएगा ये। दो मिनट के लिए इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए गाढ़ा हो गया है हमारा पेस्ट। अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ये जब ठंडा हो जाएगा, ठंडा होने के बाद हम इसमें फ्रूट्स डालेंगे। ये देखिए हमारा custard ठंडा हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। अब हम इसमें फ्रूट्स डालेंगे। ये देखिए हमने यहाँ फ्रूट्स लिए हैं, बनाना लिया है, एप्पल, अनार, ब्लैक ग्रेप्स और नॉर्मल ग्रेप्स। आपको जो फ्रूट्स पसंद हो आप वो ले सकते हैं। अब हम इसे custard में डाल लेंगे। हम थोड़े-थोड़े डाल लेंगे और थोड़े से ऊपर से गार्निशिंग के लिए रख लेंगे। अब हम मिक्स कर लेंगे इन्हें। देखिए हमारा custard रेडी हो गया है। हमने इसे सर्व कर लिया है। आपके यहाँ कोई गेस्ट आए तो इसे आप आसानी से बना के खिला सकते हैं, सबको बहुत अच्छा लगेगा। और हमें कमेंट करके बताइएगा। Thank you.